आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel Omega study online पर। इस वीडियो में आज डिस्कस करेंगे कक्षा दसवीं का चैप्टर सिक्स, जो कि है आपका निर्देशांक ज्यामिति यानी कि Co-Ordinate Geometry. तो इसको अपन पूरा डिटेल्स में पढ़ेंगे क्योंकि इससे आपका एक दो मार्क्स तक के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन या फिर फिल इन the blank यानी कि खाली स्थान वाले प्रश्न आ सकते हैं। तो देखिए इसमें जो आपका Co-Ordinate Geometry है यानी कि जो निर्देशांक ज्यामिति है उसमें कुछ इस तरह से अपन को ग्राफ बनाना होगा इसके कॉन्सेप्ट को समझने के लिए। तो ग्राफ में ये होता है आपका एक्स अक्ष की धनात्मक दिशा, ये होता है एक्स अक्ष की ऋणात्मक दिशा, ये होती है आपका वाई अक्ष की धनात्मक दिशा और ये होती है वाई अक्ष की ऋणात्मक दिशा। Positive direction, negative direction, positive direction and negative direction. तो इसी पर अपन, इसी पे अपन डिस्कस करेंगे कि कोई भी अगर पॉइंट यहाँ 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 पर है तो उसके Co-Ordinate क्या क्या हो सकते हैं। तो देखिए इसके लिए अपन कुछ इसको ग्राफ को कंप्लीट करते हैं। अगर हम लोग इधर चलेंगे तो हमेशा वो प्लस रहेगा, तो ये वन टू थ्री फोर फाइव इस तरह से बढ़ सकता है नंबर। If if side आएंगे तो इसको अपन रिप्रेजेंट करेंगे माइनस से, minus one, minus two, minus three, minus four and minus five. तो ये एक्स अक्ष का दो दिशा हो गया, एक तो पॉजिटिव वाला, दूसरा निगेटिव वाला। ठीक है, साथ में इधर जाएंगे तो one two three four and five, तो ये वाई अक्ष की पॉजिटिव डायरेक्शन है। यहाँ पर चलेंगे तो क्या हो जाएगा आपका minus one, minus two, minus three, minus four, minus five. तो इस तरह से अपन ग्राफ को थोड़ा सा और कंप्लीट कर लेते हैं। अब देखिए सबसे बेसिक चीज़ इसमें यह होता है कि ये जो पॉइंट है, ठीक है, यहाँ पर इसके निर्देशांक कितने होते हैं तो जीरो और जीरो, तो इसे बोला जाता है मूल बिंदु। तो आपका एक प्रश्न यहीं से बन जाता है कि मूल बिंदु के निर्देशांक कितने होते हैं, तो मूल बिंदु के निर्देशांक जो है जीरो और जीरो होते हैं। यानी मूल बिंदु पर x का मान भी जीरो है और y का मान भी जीरो है। मूल बिंदु मतलब ओरिजिन, ठीक है, तो ओरिजिन यानी कि ओरिजिन का जो आपका Co-Ordinate कितना होगा तो जीरो और जीरो होगा। ठीक है, अब इसमें अपन देखते हैं ये इसको बोलते क्या है, तो देखिए इसको बोलते हैं प्रथम चतुर्थांश। ये होता है आपका प्रथम, प्रथम चतुर्थांश होता है ये, यानी कि फर्स्ट क्वाड्रेंट। ठीक है, ये होता है आपका प्रथम चतुर्थांश यानी कि फर्स्ट क्वाड्रेंट। ये होता है आपका द्वितीय चतुर्थांश, द्वितीय, ये होता है द्वितीय चतुर्थांश बोलते हैं इसको। ठीक है, ये आपका होता है तृतीय चतुर्थांश, तृतीय, तृतीय चतुर्थांश। ये होता है आपका चतुर्थ चतुर्थांश जो कि आपके चौथे नंबर का है, चतुर्थ चतुर्थांश, फर्स्ट फर्स्ट चतुर्थांश, प्रथम चतुर्थांश, द्वितीय चतुर्थांश, तृतीय चतुर्थांश, चतुर्थ चतुर्थांश। इंग्लिश में हो जाएगा आपका first quadrant, second quadrant, third quadrant and fourth quadrant. तो इतना ही अपन को पढ़ना था, इसमें अपन देखते हैं क्या क्या होगा। तो मान लेते हैं कोई बिंदु जो है यहाँ पर है, मान लो कोई बिंदु यहाँ पर है तो क्या हो सकता है, अगर कोई बिंदु यहाँ पर है तो इसको अपन देखेंगे, ब्रैकेट में लिखते हैं पहले ब्रेक, ठीक है। तो किसी भी बिंदु के निर्देशांक को ब्रैकेट में लिखते हैं और ब्रैकेट का पहला जो अक्षर होता है वो एक्स को प्रदर्शित करता है और दूसरा वाला वाई को प्रदर्शित करता है। तो इस बिंदु को अपन देखेंगे तो देखिए ये यहाँ पे एक्स में तीन है तो अपन तीन लिख देंगे। इस वाले को देखेंगे तो वाई में भी तीन है तो ये तीन हो गया। तो यहाँ पर देखिए एक्स भी धनात्मक है और वाई भी धनात्मक है। इसका मतलब अगर कोई भी बिंदु प्रथम चतुर्थांश में यानी कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में है तो उसके जो Co-Ordinate होते हैं वो होता है आपका धनात्मक। तो प्रथम चतुर्थांश में वाई अक्ष और एक्स अक्ष यानी फिर या फिर बोल सकते हैं वाई और एक्स दोनों के जो आपका Co-Ordinate है यानी कि जो निर्देशांक है वो आपका धनात्मक होता है। मान लीजिए कोई बिंदु यहाँ पर उपस्थित है, अगर कोई बिंदु यहाँ पर उपस्थित तो पहले अपन किसको लिखेंगे तो एक्स को लिखेंगे। तो देखिए यहाँ से अपन देखेंगे तो ये जो है आपका देखो यहाँ से देखेंगे तो ये माइनस फोर हो जाएगा और यहाँ से देखिए, ठीक है, इस बिंदु को यहाँ से मिलाएंगे तो ये कितना हो जाएगा थ्री। तो वाई वाला पॉजिटिव है क्योंकि देखिए ये वाई का पॉजिटिव वाला भाग है और ये जो है वाई, ये एक्स का निगेटिव वाला भाग है, तो एक्स से अपन को निगेटिव मिला और वाई से पॉजिटिव मिला, यानी कि सेकंड जो क्वाड्रेंट है आपका यानी कि यानी कि जो द्वितीय चतुर्थांश है उसमें एक्स का मान ऋणात्मक होता है और वाई का मान क्या होता है धनात्मक। अब मान लेते हैं कि आपके पास कोई बिंदु यहाँ पर है, इसको अपन मिलाते हैं तो पहले एक्स को ही मिलाएंगे, तो देखिए एक्स को मिला दिए, एक्स को जब मिलाओगे तो एक्स का मान कितना है माइनस फोर। अब यहाँ पे किसको मिलाएंगे तो यहाँ पे जो वाई वाले को मिलाएंगे तो वाई का मान कितना है तो वो भी आया माइनस, ठीक है, वो भी कितना आ गया आपका माइनस थ्री। यानी आपका ये हुआ तृतीय चतुर्थांश, और तृतीय चतुर्थांश में दोनों का मान ऋणात्मक होता है, एक्स का मान भी ऋणात्मक होता है और वाई का मान भी ऋणात्मक होता है। तो ये याद रखना है आपको। ना अपन अब यहाँ पर मान लेते हैं कोई बिंदु है तो इसको भी देखिए मिलाते हैं, यहाँ पे मिला दिए तो एक्स वाला पहले मिलाएं, ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा एक्स को पहले मिलाएंगे तो एक्स देखिए धनात्मक है यानी कि चार हो जाएगा। फिर यहाँ से अपन वाई वाले को मिलाएंगे तो वाई का मान कितना है माइनस थ्री है, तो ये हो जाएगा माइनस थ्री। तो इस प्रकार से आपके चारों चतुर्थांश कंप्लीट हो गए और चतुर्थ चतुर्थ चतुर्थांश का जो आंसर आया वो क्या है आपका फोर, जो मतलब एक्स जो है आपका धनात्मक है और वाई का मान ऋणात्मक है। तो इस प्रकार से आपके Co-Ordinate कंप्लीट हो जाते हैं, ठीक है। अब ये प्रश्न ऐसा उल्टा पुल्टा भी पूछ सकता है कि किसी भी बिंदु के निर्देशांक तीन और तीन हैं, मतलब कुछ भी हो सकता है, किसी भी बिंदु के निर्देशांक दो धनात्मक संख्या है, मतलब चार पाँच है, मान लो चार पाँच है तो दोनों धनात्मक है, तो वो कौन सा चतुर्थांश में आएंगे, तो आपका सीधा सा आंसर होगा जिसमें दोनों धनात्मक होता है वो आता है आपका प्रथम चतुर्थांश।
अब मान लीजिए ऐसा क्वेश्चन आता है कि मान लीजिए माइनस फाइव और फोर, माइनस फाइव और फोर यानी कि एक ऋणात्मक है, पहला वाला ऋणात्मक है, दूसरा धनात्मक है, वो कौन सा चतुर्थांश में आएंगे? तो वो आएगा आपका जिसमें पहला ऋणात्मक है और दूसरा धनात्मक है, तो वो आपका आएगा सेकेंड क्वाड्रेंट यानी कि द्वितीय चतुर्थांश में आएंगे। अगर दोनों का मान ऋणात्मक हो तो कौन से चतुर्थांश में आएंगे? तो वो आएगा तृतीय चतुर्थांश में। यदि पहला वाला धनात्मक हो और दूसरा वाला ऋणात्मक हो तो वो आएगा आपका चतुर्थ चतुर्थांश में। और पहले मैं बता चुका हूँ कि वाई अक्ष के, सॉरी पहले भी बता चुका हूँ कि जो आपका मूल बिंदु के निर्देशांक कितने होते हैं, तो वो होता है आपका जीरो और जीरो। तो इस प्रकार से आप बता सकते हैं, ठीक है। अब एक इसमें एक और कुछ भी क्वेश्चन आ सकता है। तो मान लीजिए कोई बिंदु जो है, इसमें देखिए क्वेश्चन है, आप मैच कर लोगे, जितना भी मैं क्वेश्चन एक्सप्लेन करूँ आपको बुक में मिल जाएगा। तो अच्छे से वीडियो को देखना है, रिपीट करना है, फिर आप जो है एक्सरसाइज वन प्रश्नावली एक जो है वो बना सकते हो। अब मान लीजिए आपके पास एक क्वेश्चन ऐसा है, इस प्रकार से मान लो क्वेश्चन है कि एक अक्ष पर किसी बिंदु के निर्देशांक क्या होगा, एक अक्ष पर स्थित किसी बिंदु के वाई निर्देशांक कितना होगा, एक अक्ष पर स्थित किसी बिंदु का वाई निर्देशांक कितना होगा, एक अक्ष पर स्थित। अब प्रश्न क्या आ जाता है यहाँ पर, प्रश्न देखिए अपन रिपीट कर देते हैं, यहाँ पे बनाते हैं, थोड़ा सा इसको मिटा देते हैं। अब मान लीजिए क्वेश्चन ये आता है कि एक अक्ष पर स्थित किसी बिंदु के वाई निर्देशांक कितना होगा, यानी कोई बिंदु जो है एक अक्ष पर है, यहाँ पर है, कोई भी बिंदु एक अक्ष पर है तो उसका वाई निर्देशांक कितना होगा। तो कंफर्म है अगर वो एक्स पर है तो वाई पर नहीं हो सकता, तो उसका वाई निर्देशांक कितना हो जाएगा, जीरो, ठीक है। एक अक्ष पर, एक अक्ष पर वाई निर्देशांक कितना होगा, तो जीरो होगा। अगर कोई बिंदु एक्स अक्ष पर है तो उसके वाई निर्देशांक कितने होंगे, जीरो होंगे। इस वजह से उल्टा भी कर सकते हैं। मान लो कोई बिंदु जो वाई अक्ष पर है, अगर मान लो कोई बिंदु वाई अक्ष पर है तो उसके एक निर्देशांक वो क्या हो जाएंगे, जीरो। क्योंकि कोई बिंदु अगर वाई पर है, अगर कोई बिंदु वाई पर है यहाँ पर, तो अगर वो वाई पर है तो एक्स पर नहीं हो सकता, तो उसके एक्स निर्देशांक कितने हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे। तो ये बहुत सारे इसमें डिटेल्स हैं, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे बना लेना है। चलिए इसमें क्वेश्चन देख लेते हैं थोड़ा सा। आपका जो पाठ्य पुस्तक जो दसवीं का बुक है ये, इसमें जो क्वेश्चन दिया है उसको अपन देख लेते हैं थोड़ा सा। देखिए जैसे पहला दिया हुआ है कि बिंदु तीन चार कौन से चतुर्थांश में है, तो तीन चार है, दोनों धनात्मक है, तो प्रथम चतुर्थांश। दूसरा जो क्वेश्चन होगा उसका आंसर क्या हो जाएगा, माइनस माइनस फाइव और सिक्स, तो ये हो जाएगा आपका द्वितीय चतुर्थांश। फिर तीसरा में आपका दोनों माइनस है, माइनस टू माइनस वन, तो ये हो जाएगा आपका तीसरी चतुर्थांश। और चौथा वाला होगा चतुर्थ चतुर्थांश। इस प्रकार से क्वेश्चन टू को भी आप बना सकते हैं। देखिए खाली स्थान देखते हैं आपका जो ये देखिए यहाँ पर जो खाली स्थान दिया हुआ है उसको अपन देखते हैं। इसमें बोला है कि बिंदु माइनस फोर माइनस सेवन कौन से चतुर्थांश में है, तो दोनों ऋणात्मक है, तो दोनों ऋणात्मक के लिए आपका वो होता है तृतीय चतुर्थांश। क्वेश्चन नंबर टू है, देखिए एक अक्ष पर स्थित वाई, एक अक्ष पर स्थित किसी बिंदु का वाई निर्देशांक कितना होगा, तो अगर वो एक अक्ष पर स्थित है तो वाई निर्देशांक कितना होगा, जीरो होगा। कोई भी पॉइंट अगर एक्स एक्सिस पर है तो उसके वाई के Co-Ordinate कितने होंगे, तो जीरो होंगे। सिमिलरली वहाँ पर दिया है, तीसरा क्वेश्चन है निर्देशांक समतल पर दोनों अक्ष परस्पर क्या होते हैं, यानी ये जो प्लेन है आपका Co-Ordinate जो प्लेन है, को Co-Ordinate जो प्लेन है, ठीक है, उसमें दोनों जो एक्सिस हैं वो मतलब कि एक्स एक्सिस और वाई वाई एक्सिस कैसे होते हैं, तो वो जो आपका लंबवत होते हैं, क्या होते हैं, तो आंसर क्या हो जाएगा, लंबवत। तीसरे वाले का आंसर क्या होगा, तो लंबवत होगा।
चौथा देखते हैं, वाई अक्ष पर स्थित किसी बिंदु का एक्स निर्देशांक कितना होगा? तो अगर वो वाई एक्सिस पर है तो उसके एक्स के Co-Ordinate कितने हो जाएंगे? तो वो जीरो हो जाएंगे। तो इस तरह से आपको जो है बना लेना है। बात आती है पाठ्य पुस्तक का जो चौ, ठीक है, इसके बाद जो आपका पांचवा क्वेश्चन है, जिसमें चौथा जो क्वेश्चन है जिसमें आपको ग्राफ को देख के बताना है, ठीक है, तो उसको आप बना सकते हैं। तो इस तरह से आपका जो Co-Ordinate Geometry उसका पूरा बेसिक कॉन्सेप्ट जो है आपका कंप्लीट हो जाता है। आपको मैं फिर से एक बार रिपीट करा दे रहा हूँ, ठीक है। तो ये होता है एक्स अक्ष का धनात्मक दिशा, ये वाई अक्ष की ऋणात्मक, एक्स अक्ष की ऋणात्मक दिशा, वाई का धनात्मक दिशा, वाई की ऋणात्मक दिशा। फर्स्ट क्वाड्रेंट यानी प्रथम चतुर्थांश, द्वितीय क्वाड्रेंट, सेकेंड क्वाड्रेंट यानी कि द्वितीय चतुर्थांश, थर्ड क्वाड्रेंट तृतीय चतुर्थांश, फोर्थ क्वाड्रेंट चतुर्थ चतुर्थांश, ठीक है। तो प्रथम चतुर्थांश में दोनों का मान यानी कि एक्स और वाई दोनों का मान धनात्मक होता है। इसमें एक ऋणात्मक है, वाई धनात्मक होता है, इसमें दोनों का मान ऋणात्मक होता है। इसमें जो है पहले का मान धनात्मक, दूसरे का मान क्या होता है, ऋणात्मक होता है। मूल बिंदु के निर्देशांक जीरो जीरो होते हैं, ठीक है। एक अक्ष पर स्थित किसी बिंदु के वाई निर्देशांक जीरो होते हैं और वाई अक्ष पर स्थित किसी बिंदु के एक निर्देशांक जीरो होते हैं। मूल बिंदु के निर्देशांक कितने होते हैं, जीरो होते हैं। ये दोनों जो प्लेन है आपका, ये दोनों जो समतल है वो क्या होते हैं आपका, लंबवत होता है। तो इस तरह से जो आपका Co-Ordinate Geometry का जो एक्सरसाइज वन है उसमें जितने भी आपका क्वेश्चन थे उसका मैंने कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से समझा दिया। तो अगर किसी भी दूसरे प्रकार का प्रश्न पूछा जाता है तो वो भी आप बना सकते हैं। तो आई, I hope आपको समझ में आया होगा। यदि समझ में आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही इसे अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। तो चलिए वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट एक्सरसाइज में नेक्स्ट डे।